इस वीडियो में हम एक दूसरी तरह के ग्रोथ एडेप्टेशन मेटाप्लेजिया के बारे में जानेंगे। हम सब जानते हैं कि जब कोई एक तूफान आता है तो वो तूफान एक सीधे खड़े, अकड़ कर खड़े पेड़ को जड़ समेत उखाड़ के ले जाता है, जबकि जो पेड़ उस तूफान में, उस तूफान के हिसाब से लचीला बन जाता है, उस तूफान के हिसाब से ढल जाता है, बहता है उसके साथ, वो तूफान उसका कुछ नहीं बिगाड़ पाता। ठीक उसी तरह से हमारे सेल, हमारी बॉडी में भी अगर कोई स्ट्रेस हो जाता है तो स्ट्रेस की कंडीशन में जो बॉडी का सेल है वो उसके साथ एक लचीले रूप में बिहेव करते हुए उसके साथ ढल जाए तो वो स्ट्रेस उस सेल का कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। तो यही होता है मेटाप्लेजिया। मेटाप्लेजिया क्या होता है? एक टाइप का सेल किसी दूसरे सेल टाइप के साथ रिप्लेस हो जाए। हम जानते हैं कि जितने भी ग्रोथ अडेप्टेशन होते हैं वो सब रिवर्सिबल चेंजेस होते हैं, ठीक है। जैसे ही वो स्ट्रेस जाएगा वो सेल अपनी वापस नॉर्मल स्टेज में आता है। वो सेल नहीं जो बाद में सेल बनते हैं, क्योंकि डिफ्रेंशिएटेड सेल्स में होता है, है ना। जो सेल एक बार डिफ्रेंशिएट हो गया वो तो हमेशा कॉल्यूमनार ही रहेगा, पर उस सेल की डेथ होगी, उसकी जगह जो नया सेल आएगा, मान लीजिए कोई एग्जाम्पल लेते हैं कि ए ऑर्गन है, ए ऑर्गन के सब सेल स्क्वेमस है, लेकिन कोई स्ट्रेस आ जाता है जिसमें स्क्वेमस सेल्स उसको प्रॉपर, मतलब उसको लेके सेंसिटिव हो, स्ट्रेस, स्ट्रेस को लेके अगर स्क्वेमस सेल सेंसिटिव है तो ये स्क्वेमस सेल किसी और सेल टाइप, मान लीजिए कॉल्यूमनार में बदल जाएंगे, जो स्ट्रेस को बेटर ही एबल विथस्टैंड कर सकता है, मतलब अच्छे से विथस्टैंड कर सकता है, ठीक है। अब अगर वो स्ट्रेस वापस चला जाएगा तो जो नए इस ए ऑर्गन के सेल आएंगे वो वापस स्क्वेमस ही आएंगे, ठीक है, क्योंकि जब स्ट्रेस नहीं है तो जो एक्चुअल फंक्शनल सेल्स हैं वही वापस आएंगे, ठीक है। तो ये एक रिवर्सिबल चेंज है जिसमें एक तरह का डिफ्रेंशिएटेड सेल दूसरी तरह के डिफ्रेंशिएटेड सेल से रिप्लेस हो जाते हैं। एक अडेप्टिव सब्सटीट्यूशन ऑफ सेल्स होता है इसमें, जिसमें जो स्ट्रेस सेंसिटिव सेल्स हैं वो किन्हीं दूसरे तरह से सेल्स के साथ चेंज हो जाते हैं, सब्सटीट्यूट हो जाते हैं, जो स्ट्रेस को या एडवर्स एनवायरनमेंट को विथस्टैंड करने में ज़्यादा क्षमता रखता है। दो तरह के मेटाप्लेजिया होते हैं। मेटाप्लेजिया दो तरह के होते हैं, एक तो होते हैं एपिथेलियल, जिसमें एपिथेलियल सेल्स चेंज होते हैं, और एक होता है मेसेनकाइमल। एपिथेलियल और मेसेनकाइमल में ज़्यादा कॉमन है एपिथेलियल, ठीक है, मतलब एपिथेलियल सेल्स चेंज होंगे। और एपिथेलियल में भी सबसे ज़्यादा कॉमन कौन सा है, एक सेकंड, तो एपिथेलियल में भी सबसे ज़्यादा कॉमन कौन सा है, तो एपिथेलियल में भी सबसे ज़्यादा कॉमन है कॉल्यूमनार का स्क्वेमस में बदलना, ठीक है, कॉल्यूमनार सेल्स का स्क्वेमस में बदलना। तो अपन सबसे पहले एग्जाम्पल देखते हैं जो मोस्ट कॉमन है, जिसमें कॉल्यूमनार सेल्स स्क्वेमस सेल्स में बदल रहे हैं, ठीक है। एग्जाम्पल देखें किसमें होता है, तो हैबिचुअल स्मोकर्स, उसमें क्या होता है, जो ट्रैकिया और ब्रोंका है उनमें नॉर्मली सीलिएटेड कॉल्यूमनर एपिथेलियल जो पाई जाती है वो रिप्लेस हो जाती है स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियल सेल्स से। मतलब जो इस तरह के सेल्स थे वो कुछ इस तरह के सेल्स बन जाते हैं, स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियल, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल अगर देखें तो जब भी pancreas, salivary gland, bile duct में स्टोन्स हो जाता है तो जो एक्सक्रीटरी डक्ट है उसके भी कॉल्यूमनर सेल्स जो सिक्रेटरी सेल्स थे वह स्क्वेमस सेल्स में बदल जाते हैं। विटामिन ए की डेफिशिएंसी, विटामिन ए डेफिशिएंसी जो रेटिनोइक एसिड होता है उसकी डेफिशिएंसी में से भी स्क्वेमस metaplasia रेस्पिरेटरी एपिथेलियम में देखने को मिलता है। मतलब जो रेस्पिरेटरी एपिथेलियम नॉर्मली कॉल्यूमनर थी वो स्क्वेमस में कन्वर्ट हो जाती है। इन सारी सिचुएशन में क्या हो रहा है, तो इन सारी सिचुएशन में कॉल्यूमनर सेल्स स्क्वेमस में बदल रहे हैं। क्यों बदल रहे हैं? क्योंकि जो कॉल्यूमनर सेल्स होते हैं वो फ्रेगाइल होते हैं, जबकि स्क्वेमस सेल्स रग्ड होते हैं। ऑब्वियस है, अगर ये दो तरह के सेल्स हैं तो चाहे वो स्टोन हो कुछ भी हो, इन सेल्स को डैमेज करने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है बनिस्पत इन सेल्स को डैमेज करने की, ठीक है। अपन भी अगर सिंपल सा एग्जांपल देखें तो पिलर तोड़ना ज़्यादा आसान है बनिस्पत मतलब आप प्लेटफॉर्म तोड़ने के, क्योंकि ये एक तरह का प्लेटफॉर्म बन रहा है जबकि ये पिलर्स बन रहा है, पिलर्स तोड़ना ज़्यादा आसान है, ठीक है, बनिस्पत प्लेटफॉर्म तोड़ने से। मैं हाथ तोड़, हाथ से तोड़ने की बात नहीं कर रहा, हाथ से दोनों तोड़ना मुश्किल है, मुश्किल तो क्या आप समझ लीजिए, अब कराटे प्लेयर्स भी, चलो छोड़ो, ठीक है। तो इन सारे सिचुएशन में रग्ड स्क्वेमस एपिथेलियम ज़्यादा एबल, मतलब सर्वाइव करने के लिए ज़्यादा क्षमता रखती है बनिस्पत फ्रेजाइल कॉल्यूमनर एपिथेलियम के।
लेकिन ये मेटाप्लेसिया एक डबल एज स्वॉर्ड है, मतलब दो धारी तलवार। फायदा तो हमने इसका देख लिया, नुकसान भी है। अब क्या नुकसान है? तो नुकसान ये है कि जो कॉलमनर सेल्स हैं वो सिक्रेटरी होते हैं, स्क्वेमस सेल्स सिक्रेशन नहीं करते, तो म्यूकस सिक्रेशन नहीं होता। पहली बात क्या नहीं होता, जो रेस्पिरेटरी एपिथेलियम है उसमें म्यूकस सिक्रेशन नहीं होता। दूसरा, अगर जो सीलिएटेड चीज़ें थी, सीलिएटेड कॉलमनर एपिथेलियम, वो जब स्क्वेमस में बदल जाते हैं तो सीलिएटेड मूवमेंट्स नहीं होते, जो जरूरी है रेस्पिरेटरी में। अगर छोटे छोटे डस्ट पार्टिकल्स हैं उनको हटाने के लिए ज़रूरी है, या किसी तरह के कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऑर्गेनिजम्स को हटाने के लिए ज़रूरी है, तो वो नहीं होते। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि जब भी शुरुआत में तो रिवर्सिबल था हम जानते हैं, पर जब भी लॉन्ग लास्टिंग मेटाप्लेसिया, अगर मेटाप्लेसिया लॉन्ग लास्टिंग होता है, जैसे स्मोकर्स, स्मोकर्स में मेटाप्लेसिया लॉन्ग लास्टिंग होता है, है ना, क्योंकि कांस्टेंट वो इरिटेशन होता रहता है, कांस्टेंट आप स्मोकिंग जब तक करते हो तब तक इरिटेशन होता है, तो उसके लिए कॉलमनर स्क्वेमस में बदलता है, तो वो मैलिग्नेंट ट्रांसफॉर्मेशन कर सकता है, यानी उन मेटाप्लास्टिक एपिथेलियम से कैंसर्स हो सकता है। इसलिए जो भी रेस्पिरेटरी ट्रैक के कैंसर्स होते हैं, स्मोकिंग के कारण जो कैंसर्स होते हैं, उसमें जो सेल्स मिलते हैं अपन को, वो कॉलमनर नहीं होके स्क्वेमस सेल मिलते हैं। हम जब कैंसर्स के बारे में देखेंगे या आगे क्लिनिकल पोस्टिंग्स में हम कैंसर्स जब देखेंगे, कैंसर के पेशेंट्स, कोई ऑन्कोलॉजिस्ट बनेगा तो, तो वो सब स्क्वेमस सेल्स मिलते हैं वहाँ पे, आपको कॉलमनर सेल्स नहीं मिलते। क्यों? क्योंकि वो मेटाप्लास्टिक एपिथेलियम का मैलिग्नेंट ट्रांसफॉर्मेशन हो चुका होता है। दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, तो दूसरा एग्जाम्पल है, अभी हमने देखा कॉलमनर सेल्स एपिथेलियल सेल्स में कन्वर्ट, मतलब सॉरी स्क्वेमस सेल्स में कन्वर्ट हो रहे हैं, ठीक है। अब अपन जो एग्जाम्पल देख रहे हैं उसमें स्क्वेमस सेल्स कॉलमनर सेल्स में चेंज हो रहे हैं। बेरेट्स इसोफेगस, बेरेट्स इसोफेगस एक कंडीशन होती है, बेरेट्स इसोफेगस एक कंडीशन होती है जिसमें क्या होता है, जो गैस्ट्रो इसोफेगल रिफ्लेक्स डिसऑर्डर है, है ना, गैस्ट्रो इसोफेगल रिफ्लेक्स डिसऑर्डर यानी आपका जो गैस्ट्रिक एसिड है वो रिफ्लेक्स हो रहा है, मतलब वापस स्टमक से आपके इसोफेगस में आ रहा है, क्योंकि आपका जो लोअर स्फिंक्टर है वो डैमेज हो चुका है। तो उसके कारण क्या हो रहा है कि हमारे स्टमक में कैसी होती है, सीलिएटेड कॉलमनर, ठीक है, क्योंकि यही बेटर एसिड के साथ जी सकती है। और इसोफेगस में कैसी होती है, स्क्वेमस होती है, इसोफेगस में स्क्वेमस होती है, क्योंकि इसोफेगस में यूजुअल एसिड नहीं होता तो स्क्वेमस प्रॉपर है उसके लिए। लेकिन अब जब स्टमक का कैंसर, मतलब स्टमक का एसिड इसोफेगस में आ रहा है, तो स्क्वेमस वहां पे काम नहीं कर सकती, वहां कौन काम करेगी, कॉलमनर टाइप। इसलिए जो बेरेट्स इसोफेगस होती है उसमें स्क्वेमस सेल्स कॉलमनर सेल्स में चेंज हो जाते हैं। जीआरडी गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लेक्स डिसऑर्डर में ये देखने को मिलता है।
तो जब बैरेट्स इसोफेगस का जब कैंसर होता है तो उसमें हमको टिपिकली ग्लैंडुलर कार्सिनोमास देखने को मिलते हैं। मतलब जो सेल्स होते हैं वो कॉल्यूमनर होते हैं, एडिनो, एडिनोकार्सिनोमा है ना, क्योंकि स्टमक के सेल्स कैसे होते हैं, ग्लैंडुलर होते हैं, तो इस तरह के कार्सिनोमास देखने को मिलते हैं। पहला हमने एपिथेलियल मेटाप्लेसिया के बारे में डिस्कस किया। अब जो हम डिस्कस कर रहे हैं, एक सेकंड ज़्यादा लंबी तो नहीं, नहीं, अब जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो है मेसेनकाइमल मेटाप्लेसिया के बारे में। इसमें क्या हो रहा है, इसमें हो रहा है कि मेसेनकाइमल टिश्यू कौन कौन से होते हैं, बोन्स, कार्टिलेज या एडिपोज टिश्यू, है ना। नॉर्मली जिन सेल्स में बोन्स, कार्टिलेज या एडिपोज टिश्यू नहीं है उनमें ये चीज बन जाना। जैसे एक कंडीशन होती है मायोसाइटिस ऑसिफिकेंस। ये क्या होता है, जब इंट्रामस्कुलर हिमरेज होता है या कोई इंजरी होती है तो उस इंट्रामस्कुलर इंजरी में कोई बोन बन जाना। ये एक तरह का कोई एडेप्टेशन नहीं है, ये केवल सेल इंजरी के कारण होता है, पर एक तरह का डिफ्रेंशिएशन जरूर है क्योंकि इसमें भी सेल टाइप चेंज हो रहा है ना, इसलिए अपन इसको यहाँ पे ले रहे हैं। बट ये कोई एडेप्टेशन नहीं है, ये मोर और लेस एक सेल इंजरी ही है, ठीक है। तो उन सेल्स में जहाँ पे बोन्स, कार्टिलेज, एडिपोज टिश्यू नहीं होता वहाँ पे इनका बन जाना, यही था आपका मेसेनकाइमल मेटाप्लेसिया। अगर अपन इसके मैकेनिज्म की बात करें कि कैसे होता है, तो अपन एक बात ऑलरेडी बात कर चुके हैं, क्या, कि जो ऑलरेडी डिफरेंशिएटेड सेल्स हैं उसमें नहीं होता, नया जो सेल बनता है वो उसमें चेंजेस होते हैं, ठीक है। तो ये ऐसा नहीं है कि मान लीजिए जो पहले से इसोफेगस में या फिर अपन रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जो पहले से सीलिएटेड सेल्स थे, मान लीजिए रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, इसमें ये सीलिएटेड कॉलमनर सेल्स हैं, ये खुद चेंज नहीं हो जाते स्क्वेमस में, ठीक है। इसकी जगह नए सेल्स बन जाते हैं जो स्क्वेमस होते हैं। तो क्या होता है, स्टेम सेल्स जो होते हैं उसकी रीप्रोग्रामिंग होती है। स्टेम सेल्स वापस रीप्रोग्राम होते हैं, एक नए तरह से, एक नई लाइन में डिफ्रेंशिएट होते हैं, ठीक है। मान लीजिए जो पहले जिसको डिफ्रेंशिएट होना था कॉलमनर के फॉर्म में, अब नया जो सेल डिफ्रेंशिएट हो रहा है वो स्क्वेमस के फॉर्म में डिफ्रेंशिएट हो रहा है, ठीक है। तो रीप्रोग्रामिंग होती है स्टेम सेल्स की इसमें, या मेसेनकाइमल सेल्स की, अगर वो मेसेनकाइमल मेटाप्लेसिया है। क्या होता है कि जो प्रिकर्सर सेल्स हैं वो एक नए पाथवे के अलोंग डिफ्रेंशिएट होते हैं। कौन डिसाइड करता है नए पाथवे को, तो मतलब किस पाथवे से डिसाइड होंगे, मतलब डिफ्रेंशिएट होंगे, इसको करता है या तो कुछ साइटोकाइंस या ग्रोथ फैक्टर्स या एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स की जो कंडीशन है, मतलब एक्सटर्नल स्ट्रेस, यही सिग्नल देते हैं कि आपको किस तरह से होना है। तो जब कोई भी मतलब वो प्रॉब्लम नहीं है, जब कोई भी किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं है तो क्या होता है, वो नॉर्मल जो आपके लिए बेटर, मतलब जो फंक्शनल सेल्स हैं, मान लीजिए कोई भी तरह का एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स कंपोनेंट में कुछ किसी भी तरह का कोई चेंज नहीं है, तो वो किस फॉर्म में डिफ्रेंशिएट कराएगा, वो डिफ्रेंशिएट कराएगा अपन को कॉल्यूमनर फॉर्म में। लेकिन अब मान लीजिए कोई चेंज आ गया, या अपन ने एक बात करी थी विटामिन ए की डेफिशिएंसी, मतलब मान लीजिए आप नॉर्मल कॉल्यूमनर बनने के लिए विटामिन ए सेल्स जरूरी है, बट विटामिन ए जरूरी है, बट अब विटामिन ए की डेफिशिएंसी हो गई, तो अगर विटामिन ए की डेफिशिएंसी हो गई तो ये extra cellular matrix component change हुआ, पहले विटामिन ए था अब वो नहीं है, तो एक नए पाथवे के अलॉन्ग वो सेल डिफ्रेंशिएट करेगा और उससे स्क्वैमस सेल बन जाएगा। ठीक है, तो जो एक्सटर्नल स्टिमुलाई ऑल्टर क्या करता है, ट्रांसक्रिप्शन को ऑल्टर करता है। एक और ये बात अलग थी, और दूसरी बात ये थी कि जो एक्सटर्नल स्टिमुलाई होता है वो ट्रांसक्रिप्शन को ही ऑल्टर करता है। ठीक है, जब ट्रांसक्रिप्शन ऑल्टर होएगा तो ट्रांसलेशन भी ऑल्टर होएगा, और ट्रांसलेशन के कारण अलग तरह के सेल्स बनेंगे। ठीक है, क्योंकि अलग तरह के प्रोटीन्स बन रहे हैं। तो ये अलग क्वेश्चन बनता है कि जो मेटाप्लेजिया है वो कौन से स्टेज को ऑल्टर करता है, तो ट्रांसक्रिप्शन को ऑल्टर करता है। और ये बात मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि it does not result from change in phenotype of already differentiated cells. जो ऑलरेडी सेल्स डिफरेंशिएट हो गए उनका फिनोटाइप चेंज नहीं होता, जो नए सेल्स बन रहे हैं वो एक अलग पाथवे के अलग डिफरेंशिएट होते हैं और क्या बना देते हैं, एक नया टाइप का सेल। तो इसी के साथ ये मेटाप्लेजिया की छोटी सी वीडियो कंप्लीट होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आर यू एच एस में बहुत बार आता है। ठीक है, दिस वाज जयंत शर्मा। मैं अब साइन बनाने लग जाता हूँ वापस। This was Jayant Sharma from GMC Barmer. Thank you.